Assalamu alaikum students, my name is Sadaf and I am going to teach you computer science. आज हम देखेंगे कि हमने अपनी बुक Online विद कंप्यूटर्स का सिक्स यूनिट जो कि है Logo Primitives के बारे में, उसका हमने कौन सा टॉपिक पढ़ना है। कल हमने कुछ Primitives को पढ़ा था और आज हम कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग Primitives के बारे में और भी पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। जी स्टूडेंट्स, तो आपको याद होगा कि कल हमने Logo की कुछ Commands के बारे में पढ़ा था और हमने एक स्क्वायर भी ड्रॉ किया था। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Pen Erase कमांड के बारे में। Pen Erase कमांड के बारे में मैं आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि जैसे कि आप जब ड्राइंग कर रहे होते हैं तो आपसे भी तो गलती हो जाती है, तो उस गलती को हम किस तरह से ठीक करते हैं? जी बिल्कुल, इरेजर की मदद से। तो Logo में भी हमारे पास एक इरेजर टूल होता है, ठीक है, जिसको हम Pen Erase कमांड की मदद से उठाते हैं। चलिए देखते हैं कि पेन इरेजर कमांड कैसे काम करती है। Tells the turtle to pick up its eraser. Pen eraser command क्या करती है, आपके टर्टल को बताती है कि अब टर्टल ने इरेजर को पिक करना है और ड्रॉ नहीं करना, बल्कि पहले से बनी हुई ड्राइंग को मिटाना है। आप स्क्रीन पर एग्जाम्पल देख सकते हैं। ये मैंने एक लाइन ड्रॉ की थी जो कि मुझे लगा कि मुझसे गलत ड्रॉ हो गई और फिर मैंने इरेजर टूल को उठाया, पी ई कमांड लिखी और ये इरेज हो गई है। आप देख सकते हैं जी स्टूडेंट्स, ये लाइन जो मुझसे गलती से लग गई थी वो इरेज हो चुकी है। तो इस तरह से आपका Pen Erase टूल काम करता है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, जब भी आप ड्राइंग कर रहे होते हैं, जो भी आपसे गलती हुई थी वो आपने इरेज कर ली, लेकिन अब आपने ड्राइंग दोबारा से स्टार्ट करनी है, तो आप क्या करते हैं, अपनी पेंसिल को दोबारा उठा लेते हैं। बिल्कुल ऐसे ही करते हैं ना। तो हमारे पास एक और कमांड है जो कि है Pen paint. आप देखेंगे कि Pen paint क्या करता है। Pen paint tells the turtle to pick its pen again and start drawing. जैसा कि स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया कि Pen paint कमांड क्या करती है, आपके टर्टल को बताती है कि टर्टल ने अब पेन दोबारा उठाना है और ड्राइंग शुरू करनी है।
इसमें एक बात का ख्याल ज़रूर रखना है कि अगर आपने इरेजर टूल यूज़ किया है तो उसके बाद आपने अगर अपनी ड्राइंग दोबारा शुरू करनी है तो उसके लिए आपको Pen paint लाजमी इस्तेमाल करना होगा। आपके याद रहने के लिए मैंने ये एक बबल में लिख दिया है। It is necessary to use P P T. P P T क्या है? Pen paint command. After using P E command. P E command क्या है? Pen erase command. Otherwise turtle will not draw. अब जैसे आप एग्जाम्पल ले लें कि आप ड्राइंग कर रहे हैं, ठीक है, और आपसे गलती हुई, आपने इरेज किया लेकिन आपने पेन टूल नहीं उठाया दोबारा से और आप इरेजर से ही अपनी ड्राइंग बनाते जा रहे हैं तो वो ड्राइंग तो नहीं बनेगी ना। जी बिल्कुल इसी तरह जब तक आप Pen paint की कमांड नहीं लिखेंगे आपका टर्टल पेन नहीं उठाएगा ड्रॉ करने के लिए, लेकिन टर्टल मूव करता रहेगा लेकिन कुछ भी ड्रॉ नहीं होगा। जी स्टूडेंट्स, अगली कमांड है हमारे पास प्रिंट की। देखते हैं प्रिंट कमांड कैसे काम करती है। Print displays the text और number in the recall list. Students, आपको याद होगा रिकॉल लिस्ट क्या होती है। इनपुट बॉक्स के थोड़ा सा ऊपर का जो एरिया होता है जहां पर हमारी सारी की सारी Commands की लिस्ट आ रही होती है उसको हम कहते हैं रिकॉल लिस्ट। तो आपका प्रिंट कमांड क्या करता है जी, जो भी टेक्स्ट या नंबर आप लिखना चाह रहे हैं उसको क्या करता है, रिकॉल लिस्ट में प्रिंट करवा देता है। लेकिन नंबर, वर्ड और सेंटेंस को प्रिंट करवाने के तीन डिफरेंट तरीके हैं। चलिए देखते हैं कि वो डिफरेंट तरीके क्या हैं। Print a number. अब हम देखेंगे कि हम नंबर कैसे प्रिंट करेंगे। Type P R a space and a number to print a number. तो नंबर प्रिंट करने के लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने पी आर लिखना है जो कि है हमारी प्रिंट कमांड, और उसके बाद हमने देनी है स्पेस, और उसके बाद कोई भी नंबर जो आप लिखना चाह रहे हैं, जैसे कि टेन लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं, ज़ीरो लिख सकते हैं, two, three, twenty three, one hundred, कोई भी नंबर जो आप प्रिंट करवाना चाह रहे हैं हम वो स्पेस के बाद लिख देंगे, ठीक है। और आपका नंबर जो भी आपने कमांड दी होगी वो नंबर कहाँ प्रिंट होगा, रिकॉल लिस्ट में। एग्जाम्पल देखें स्क्रीन पर, मैंने यहाँ लिखा पी आर स्पेस और वन हंड्रेड।
और एग्जीक्यूट कर दिया। आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, हंड्रेड नंबर जो है वो रिकॉल लिस्ट में प्रिंट हो चुका है। ठीक है, तो जी स्टूडेंट्स, एक बात है बहुत ही ज़्यादा ख्याल करने वाली कि जब आप एक नंबर प्रिंट करते हैं तो आप वो सिर्फ एक ही नंबर प्रिंट कर सकते हैं, आप एक से ज़्यादा नंबर्स नहीं प्रिंट कर सकते। जैसे ही आप एक से ज़्यादा नंबर्स प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो सिर्फ पहला नंबर प्रिंट होगा और बाकी के नंबर्स प्रिंट नहीं होंगे। आपके याद रखने के लिए मैंने ये एक बबल में लिख दिया है, this command can only print one number. अब वो वन नंबर जो है वो कोई भी हो सकता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कोई भी नंबर, डिजिट्स ज़्यादा हो सकते हैं लेकिन नंबर एक ही रहना चाहिए। ठीक है जी स्टूडेंट्स, तो अब हम देखेंगे कि हमने वर्ड को कैसे प्रिंट करना है। चलिए देखते हैं। Type P R a space and inverted commas followed by a word to print a number. नहीं, नंबर नहीं प्रिंट होगा, इस तरह से हमारा वर्ड प्रिंट होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपने क्या लिखना है, पी आर Commands प्रिंट करने के लिए पी आर कमांड आपने हमेशा लिखनी है। ठीक है, उसके बाद हम लिखेंगे एक स्पेस, स्पेस बहुत ही ज़रूरी है, स्पेस का ख्याल रखिएगा और स्पेस हमने लाजमी देनी है। और उसके बाद हम लिखेंगे इन्वर्टेड कॉमास। ठीक है, इन्वर्टेड कॉमास के बाद आप अपना कोई भी वर्ड जो आप लिखना चाहते हैं, अपना नाम लिखना चाहते हैं या अपनी मदर का नाम लिखना चाहते हैं या Class का नाम लिखना चाहते हैं या Computer, कुछ भी आप वर्ड जो टाइप करना चाहते हैं हम वो इन्वर्टेड कॉमास के बाद लिख देंगे और फिर क्या होगा जी, बिल्कुल आपकी रिकॉल लिस्ट में वो वर्ड प्रिंट हो जाएगा। एग्जाम्पल देखें तो मैंने लिखा पी आर स्पेस और फिर मैंने लिखे इन्वर्टेड कॉमास और फिर मैंने अपना नाम लिखा है, यहाँ सदफ लिखा है मैंने। और आप देख सकते हैं कि मैं जब इसे एग्जीक्यूट करती हूँ तो रिकॉल लिस्ट में मेरा नाम प्रिंट हो जाता है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आपने क्या करना है, आपने भी बिल्कुल इसी तरह अपना अपना नाम यहाँ पर प्रिंट करके ज़रूर देखना है। जी स्टूडेंट्स, तो अब हम देखेंगे कि आपने सेंटेंस को कैसे प्रिंट करना है। Type P R a space and write the sentence in square brackets.
to print a sentence. आप जानते हैं कि सेंटेंस क्या होता है? सेंटेंस एक से ज्यादा वर्ड्स को मिलकर बनता है, ऐसे ही है ना? पहले हमने देखा था कि आपने सिर्फ एक वर्ड अगर प्रिंट करना हो तो वो कैसे होगा, और अब हम देखने जा रहे हैं कि आपने एक सेंटेंस को कैसे प्रिंट करना है। सबसे पहले आपने क्या लिखना है? पी आर, फिर स्पेस और फिर अपना सेंटेंस। किस में लिखना है? स्क्वायर ब्रैकेट्स में लिखना है। आप जानते हैं स्क्वायर ब्रैकेट्स कैसी होती हैं? ऐसी। जी स्टूडेंट्स, आपने देखा स्क्वायर ब्रैकेट्स किस तरह की होती हैं? इन ब्रैकेट्स में आपने अपने सेंटेंस को लिखना है, ठीक है। एग्जाम्पल देखें, ये मैं लिख रही हूँ यहाँ पी आर एक स्पेस और स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाई मैंने। अब मैं इसके अंदर अपना सेंटेंस लिखूंगी। मैं लिखने वाली हूँ I am a girl, ठीक है। और अब हम इसे एग्जीक्यूट कर देंगे। जी स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि I am a girl recall list में प्रिंट हो गया है। तो आपने ये देखा कि आपने किस तरह से सेंटेंस को प्रिंट करवाना है, ठीक है। स्टूडेंट्स, आपको मैं अब एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज बताने वाली हूँ। वो क्या है? Error message. Error messages कब आते हैं? जब भी आप कोई कमांड गलत लिख देते हैं। एरर एरर के नाम से ही आपको पता लग रहा होगा, एरर हम कहते हैं गलती को, ठीक है। तो कोई भी जब आपने कमांड लिखते हुए गलती कर दी तो आपकी कमांड हो सकता है कि एग्जीक्यूट ना हो ठीक से और आप जो रिजल्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो ना आए, तो फिर आपको एक एरर मैसेज रिकॉल लिस्ट में शो हो जाएगा, जिससे आपको ये पता चलेगा कि आपने कहीं गलती कर दी है, ठीक है। हम एग्जाम्पल देखें। जी स्टूडेंट्स, तो मैं यहाँ आपको बताने के लिए सेंटेंस लिखूंगी, लेकिन जिस तरह से हम वर्ड प्रिंट करते हैं उस तरह से मैं सेंटेंस प्रिंट करने की कोशिश कर रही हूँ। आप देखिएगा, मैंने लिखा पी आर स्पेस और इन्वर्टेड कोमास और फिर मैंने लिखा I am a girl और इसे एग्जीक्यूट कर दिया। जी स्टूडेंट्स, आप देख सकते हैं कि यहाँ आपके पास वर्ड आए तो प्रिंट हो गया है, लेकिन आपका बाकी सेंटेंस प्रिंट नहीं हुआ और उसकी जगह बिल्कुल आई के नीचे एक एरर मैसेज आ गया है जिसमें क्या लिखा हुआ है, I don't know how to M. ठीक है, आपने देखा कि एरर मैसेज किस तरह से शो होते हैं। जी स्टूडेंट्स, आज आपने क्या करना है, ये सारी Commands जो हमने पढ़ी हैं उनको आपने अपने Computer पर प्रैक्टिस करना है और आपने कुछ गलत Commands देखकर ये भी देखना है कि एरर मैसेज किस तरह से शो होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आज का लेक्चर आपको बहुत मज़े का लगा होगा। अगले लेक्चर में मिलते हैं, आज के लिए इतना काफ़ी है। अल्लाह हाफिज़।